हेलो दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं Avocado Sandwich. हम ब्रेड के साथ इसको बनाएंगे। मैंने दो Avocado लिए हैं और साथ में मैंने प्याज और टमाटर लिया है। प्याज और टमाटर को हम बिल्कुल स्मॉल तरीके से चॉप कर लेंगे और Avocado को हम बाउल में अलग से लेंगे। Avocado को काटने के लिए हम इसको राउंड एक कट देंगे, फिर इसको ट्विस्ट करके अलग कर लेंगे और इसका जो बैटर होता है उसको हम एक बाउल में कलेक्ट कर लेंगे और जो सीड होता है वो ईज़िली निकल जाता है। आप उसको नाइफ़ से हल्का सा प्रिक करके उसको निकाल सकते हैं। Avocado बहुत ही हेल्दी होता है diabetes patient के लिए, ब्रेन के लिए और हमारे डाइजेशन के लिए भी। Avocado को हम सैलेड की तरह भी यूज़ कर सकते हैं और इसको हम प्रॉपरली बिल्कुल मैश कर लेंगे। हम तब तक इसको मैश करते रहेंगे जब तक कि बिल्कुल ये पेस्ट की तरह ना बन जाए। अब हम इसमें लेमन ऐड करेंगे। हमने अपना वन फोर्थ ऑफ लेमन लेना है और उसको कट करके फिर लेमन हम अपने टेस्ट अनुसार ऐड करेंगे। हम ज़्यादा लेमन ऐड नहीं करेंगे ताकि ये ज़्यादा खट्टा ना हो जाए। फिर लेमन ऐड करने के बाद हम इसमें और कुछ चीज़ें भी ऐड करेंगे और टेस्ट के लिए हम इसमें स्वाद अनुसार नमक और ब्लैक पेपर यूज़ करेंगे। तो ये हमारा मैश रेडी है। हम इसमें अब हाफ़ स्पून ऑफ नमक यूज़ करते हैं। फिर हर हाफ़ स्पून ऑफ काली मिर्च या ब्लैक पेपर जिसको कहते हैं वो यूज़ करेंगे। अब इसमें हम साथ में ही अपना टमाटर और प्याज को ऐड कर देंगे ताकि हम सभी चीज़ों को एक साथ मिक्स कर लें और हमारा जो पेस्ट हो वो रेडी हो जाए। ये Avocado का जो Sandwich होते हैं बहुत टेस्टी बनते हैं। वैसे Avocado बहुत और बिल्कुल ही टेस्टलेस होता है और इसको हम डिफरेंट चीज़ों के साथ मिक्स करके ही खाते हैं। इसमें बहुत ही healthy fats होते हैं जो कि diabetes पेशेंट्स के लिए बहुत अच्छा होता है और इसमें हमारे फाइबर भी होता है जो कि हमारे डाइजेशन और हमारे कॉन्स्टिपेशन को रिलीव करता है। हम इसको इस तरीके से अच्छे से बिल्कुल मिक्स कर लेंगे ताकि हम इसको ईज़िली अपने ब्रेड के साथ खा सकें या अप्लाई करके इसको खा सकें। हमने ब्रेड ऑलरेडी रोस्ट कर लिए हैं और चाहे तो इसमें आप बटर लगा के भी इसको ले सकते हैं। हम इसको अब पेस्ट को ब्रेड पर लगाएंगे ताकि हम इसको एक Sandwich की तरह बना के खा सकें। और कुछ लोग इसको डिफरेंट सॉस के साथ मिक्स करके भी खाते हैं, जैसे कि हम मेयो रेंच हो गई या टमाटो सॉस हल्का सा लेके इसको लगा के एक Sandwich की तरह बना के खा सकते हैं। हमने जो बनाया था उसमें हमने मेयो और रेंच जो सॉस होती है वो यूज़ की थी। तो मेरे दो Avocado से तीन Sandwich.